बहुचर्चित फर्जी जन्म प्रमार पत्र मामली बेर रामपुर एमपी एमले कोट में एतिहासे का देश सुनाते हुए आजम खान उनकी पत्नी और बेटे अब्दुल्ला आजम को साथ साथ साल की सजा सुनाई है जारकारी के मताबिक तीनों को कोट से सीधे जेल भेचा जाएगा कोट ने मामले में दोरुप पक्षो को सुनने के बाद अपना फैसला सुनाया है और आजम खान उनकी पत्नी तंजिमा और बेटे अब्दुल्ला खान को दोशी करा आर्दगा है दरसल हाई प्रोफाइल मामला होनी की वज़े से आज सुबह से ही पुलिस प्रिशासन सक्त पहरा देती हुई नजर आई आपको बताते चले कि भाजपा विधायक आकाश्य सक्सीना ने आजम खान और उनके परिवार के खिलाफ गंज थाने में प्रात्मी की दर्श कराई थी जिस पर आखिरकार कोट ने अपना फैसला सुनाते हुई साथ साल की सजा सुनाई है दरसल आजम खान के परिवार के खिलाफ दो जन्म प्रमार पत्र का मामला भाजपा के विधायक आकाश्य सक्सीना की तरफ से दर्श कराई गया था आपको बताते चले के इसमें आरोप था कि आजम खान ने बेटे के अलग-अलग जन्म तिथी से दो जन्म प्रमार पत्र बनवाए है जहां एक जन्म प्रमार पत्र रामपुर नगर पालिका से बना है तो वही दूसरा लखनाउ से बना है वह इस मुकत्मे में आजम खान के अलावा उनके बेटे अब्दिल्ला और पत्नी पूर्वसांसर डॉक्टर तंजीन फात्मा भी नामजाद है दरसल आजम खान पिछले साल मई में 27 मही ने जेल रहकर सुप्रिम कोट से मिली जमानत पर बाहर आये थे उस समय आजम खान पर 78 केस दर्ज थे तब कोटे भी यूपी सरकार के वकील से पूछा था कि ऐसा सन्योग क्यो हो रहा कि आजम को एक केस से जमानत मिलती है तो दूसरा केस दाया हो जाता वह यह से पहले आजम खान के वकील ने अरजी लगाई थी केस सुप्रिम कोट से ट्रांसफर किया जाए हाला कि यह अरजी कोट ने खारिज कर दी थी और अब्दुल्ला आजम की ओर से जला कोट में 16 अक्ट्यूबर को रिवीजन दाखिल किया गया था जनपर जज ने केस को MP MLA सेशन कोट में ट्रांसफर कर दिया था दोनों पक्षों को सुनने के बाद MP MLA सेशन कोट के जज विनोध बर्नबाल ने अब्दुल्ला का रिवीजन खारिज कर दिया जिसके बाद MP MLA कोट ने फैसला सुनाते हुए आजम खान और उनकी बीवी साथी बेटे तीनों को एक साथ जेल भेज़ गया